नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना में अड़तीस सौ नवासी बच्चे चयनित। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना का रिजल्ट मंगलवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने ऑनलाइन जारी किया है। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल स्थित कार्यालय में रिजल्ट जारी करते हुए शिक्षा मंत्री ने सभी सफल अभ्यर्थियों को बधाई दी। उन्होंने बताया है कि इस योजना का लाभ कक्षा नौ से ही मिलना शुरू हो जाएगा, जो अगले चार वर्षों तक छात्रों को मिलेगा। इस छात्रवृत्ति योजना में प्रत्येक वर्ष सफल अभ्यर्थियों को बारह हजार रुपये की राशि दी जाएगी। राज्य के अड़तीस सौ नवासी बच्चे पहली बार इस छात्रवृत्ति योजना के लिए चयनित हुए हैं, जबकि पचासी हजार छात्र छात्राओं ने इस योजना में लाभ लेने के लिए परीक्षा दी थी। इस छात्रवृत्ति योजना के तहत बच्चों को आगे की पढ़ाई के लिए आर्थिक मदद मिलेगी, साथ ही वह अपना भविष्य भी बेहतर कर सकेंगे। मालूम हो कि यह परीक्षा 13 जुलाई 2022 को ली गई थी। Jharkhand में मंत्रियों की बढ़ेगी सुविधाएँ। राज्य सरकार के मंत्रियों की सुविधाएँ बढ़ाई जाएगी। फर्नीचर और फर्निशिंग के लिए मंत्रियों को अब डेढ़ लाख रुपए की जगह तीन लाख रुपए का भत्ता मिलेगा। इससे संबंधित प्रस्ताव पर बुधवार को कैबिनेट की बैठक मुहर लग सकती है। राज्य में ब्लॉक चेन तकनीक से ई गवर्नेंस को अत्याधुनिक, प्रभावी व पारदर्शी बनाने के प्रस्ताव पर मुहर लगने की पूरी संभावना है। अन्य प्रस्तावों में Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड को 750 करोड़ रुपए ऋण लेने के लिए राज्य सरकार की गारंटी देने से संबंधित प्रस्ताव भी स्वीकृत हो सकता है। ऋण लेकर जेबीवीएनएल बकाया भुगतान कर अतिरिक्त मांग की स्थिति में एक्सचेंज से बोली लगाकर बिजली खरीद सकेगा। वहीं अभी इस पर बकाया भुगतान नहीं होने के कारण रोक लगी हुई है। चंद्रयान तीन के उनतीस सौ कर्मियों को तेरह महीने से नहीं मिला वेतन। हेवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन में इसरो की चंद्रयान तीन और गगनयान परियोजना के लिए लॉन्चिंग पैड निर्माण से जुड़े उनतीस सौ कर्मचारियों को तेरह महीने से वेतन नहीं मिल रहा है। इस कारण परियोजना की रफ्तार धीमी हो गई है। बकाया वेतन भुगतान की मांग को लेकर अधिकारी हड़ताल पर चल गए हैं। चालीस दिनों से काम पूरी तरह से ठप है। बता दें, एचईसी के अधिकारी ने कहा है कि हाल ही में गगनयान परियोजना के लिए दूसरे लॉन्चिंग पैड की बुनियादी संरचना की आपूर्ति की गई है। गगनयान परियोजना के लिए अब तक sliding door, mobile launching pedestal, vertical turning व बोरिंग मशीन सहित अन्य उपकरण वितरित किए जा चुके हैं। सरना धर्म संगठनों में एकजुटता की कमी। Jharkhand की राजधानी Ranchi के ऐतिहासिक मोराबादी मैदान स्थित गांधी वाटिका में मंगलवार को विशेष बैठक हुई। इसमें आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष सालखन मुर्मू ने कहा है कि Ranchi के इर्द गिर्द अनेक सरना धर्म संगठन होने के बावजूद इसके बीच एकजुटता की कमी खलती है। उन्होंने सभी सरना धर्मावलंबियों से आग्रह किया है कि वे सरना धर्म कोड की मान्यता के लिए 30 जनवरी 2023 को होने वाले राष्ट्रीय रेल रोड चक्का जाम में सहयोग करें। सालखन मुर्मू ने कहा है कि कुर्मी कुर्मी महतो का एसटी का दर्जा मामला राजनीतिक है, इसके लिए Jharkhand मुक्ति मोर्चा सबसे ज़्यादा दोषी है।
Jharkhand Nagar nikay chunav. Jharkhand सरकार नगर निकायों के मेयर व अध्यक्ष के चुनाव में आरक्षण के प्रावधान में बदलाव करेगी। अब नगर निकायों में मेयर व अध्यक्ष का पद आरक्षित वर्ग की जनसंख्या के आधार पर तय होगा। प्रस्ताव में Jharkhand नगर पालिका अधिनियम के आरक्षण से संबंधित प्रावधान से रोटेशन शब्द विलोपित करने की बात कही गई है। निकायों के आरक्षण के रोस्टर में बदलाव जनसंख्या के आधार पर ही होगा। बता दें, मेयर व अध्यक्ष के पद को रोटेशन पर आरक्षित नहीं किया जा सकेगा। इसके लिए राज्य सरकार ने संबंधित कानून में बदलाव कराने का फैसला लिया है। गुमला के प्राइवेट हॉस्पिटल में आयुष्मान भारत कार्ड से मरीजों का इलाज बंद। गुमला जिला के प्राइवेट हॉस्पिटल में आयुष्मान भारत कार्ड से मरीजों का इलाज बंद है। इलाज बंद होने के कारण जिलों के लोगों को इसकी सुविधा नहीं मिल रही है। इसके कारण मरीजों को इलाज के बिना वापस लौट रहे हैं। बता दें कि आयुष्मान भारत कार्ड से पाँच लाख रुपए तक का निःशुल्क इलाज की सुविधा है। शुरुआती दौर में आयुष्मान भारत कार्ड से इलाज की सुविधा सिर्फ सरकारी अस्पतालों तक ही सीमित थी, लेकिन बाद में आमजनों को इसकी सुविधा प्राइवेट हॉस्पिटल में भी मुहैया कराई गई। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग एवं जिला मुख्यालय में care advance multi specialist hospital, Namrata अस्पताल व घाघरा प्रखंड में संचालित भागवती हेल्थ केयर आदि प्राइवेट हॉस्पिटल से एवं किया गया है। शिबू सोरेन आय से अधिक संपत्ति मामला में 8 फरवरी को अगली सुनवाई। दिल्ली हाई कोर्ट ने बुधवार को स्पष्ट कर दिया है कि Jharkhand मुक्ति मोर्चा के प्रमुख शिबू सोरेन की याचिका को आगे और कोई स्थल प्रदान नहीं किया जाएगा। मालूम हो कि लोकपाल ने Jharkhand मुक्ति मोर्चा के प्रमुख शिबू सोरेन की ओर से दायर एक याचिका का गुरुवार को विरोध किया। इसमें बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे की शिकायत के आधार पर भ्रष्टाचार रोधी प्राधिकार की ओर से उनके खिलाफ शुरू की गई कार्रवाई को चुनौती दी गई है। बता दें, उच्च न्यायालय ने आगे स्थगन न प्रदान किए जाने की बात तब कही जब सोरेन का प्रतिनिधित्व करने वाले एक वकील ने कहा है कि उनकी कुछ निजी दिक्कतें हैं, इसलिए सुनवाई की अगली तिथि चाहिए। इस दौरान लोकपाल का प्रतिनिधित्व कर रहे सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने स्थगन के अनुरोध का विरोध किया है। कोर्ट ने कहा है कि अब इस पर अगली सुनवाई 8 फरवरी को होगी। जामताड़ा जिला अध्यक्ष और विधायक इरफान के गुट के बीच झड़प। कांग्रेस की अंदरूनी कलह थमने का नाम नहीं ले रही है। कांग्रेस की अंदरूनी कलह अब भारत जोड़ो यात्रा के दौरान सड़कों पर आ गई है। यात्रा के दौरान कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के साथ जमकर धक्का मुक्की हुई है। राजेश ठाकुर के साथ हुई इस धक्का मुक्की और बदसलूकी का कारण विधायक इरफान अंसारी और जिला अध्यक्ष के समर्थक गुटों के बीच हुई झड़प को बताया जा रहा है। भारत जोड़ो यात्रा पुराना कोर्ट परिसर से शुरू हुई और यात्रा के दौरान हर चौराहे पर शहीदों की प्रतिमा पर माल्यार्पण होने था।
माल्यार्पण के समय कांग्रेस कार्यकर्ता कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे। इसी दौरान यात्रा में विधायक इरफान पहुंचे और बवाल शुरू हो गया। इरफान के पहुंचते ही इरफान और जिला अध्यक्ष हरिमोहन मिश्रा के समर्थकों के बीच जोरदार झड़प हो गई। दोनों के समर्थक एक दूसरे के खिलाफ जिंदाबाद और मुर्दाबाद के नारे लगाने लगे और धक्का मुक्की करने लगे। बोकारो में हाथी के कुचलने से चौहत्तर वर्षीय वृद्ध की मौत। बोकारो जिले के गोमियो प्रखंड की बड़की सीधी बारा पंचायत के अम्बाटाड़ में झुंड से बिछड़े दो जंगली हाथियों ने मंगलवार देर रात जमकर उत्पात मचाया। इस दौरान हाथी ने चौहत्तर वर्षीय वृद्ध महिला अपरुगिया देवी को कुचलकर मार डाला। घटना के बारे में बहू अनिता देवी ने बताया है कि अचानक देर रात दो हाथी घर के बाहर बारी में लगे अरहर की फसल को खाने के साथ रौंद कर बर्बाद कर रहे थे। हाथियों के चिहाने की आवाज़ सुन सास ने टॉर्च व छोटा सा डंडा लेकर बिना किसी को बताए देखने निकल गई। गौ तस्कर हुए बेखौफ। धनबाद के रास्ते डंके की चोट पर गोवंशी की तस्करी हो रही है। तस्करों के हौसला का आलम यह है कि वे बैरियर तोड़ रहे हैं। पुलिस बस पीछा करती रह जाती है, तस्कर हाथ नहीं आते। इधर तीन दिनों में दो बार मैथन चेकनाका का बैरियर गोवंशियों से लदे कंटेनर ने तोड़ दिया है। इस दौरान दो कर्मी भी बाल बाल बचे हैं। वे नहीं हटते तो कंटेनर उनको भी रौंद देता। इस घटना ने गौ तस्करी पर लगाम लगाने की पुलिस की कवायद की पोल खोल दी है। पश्चिम बंगाल और Jharkhand में 20 से ज़्यादा जगहों पर आयकर का छापा। आयकर विभाग ने दो राज्यों में बड़ी कार्रवाई की है। आईटी डिपार्टमेंट ने Jharkhand और पश्चिम बंगाल में 20 से ज़्यादा जगहों पर एक साथ छापेमारी की है। बताया जा रहा है कि मोंगिया स्टील और सलूजा स्टील कंपनी से जुड़े कई निर्देशकों के ठिकाने पर छापेमारी मारे जा रहे हैं। आयकर विभाग की कार्रवाई से हलचल मची हुई है। इनकम टैक्स से जुड़े सूत्रों ने बताया है कि Jharkhand के Ranchi, गिरिडीह, देवघर समेत अन्य जगहों पर छापेमारी मारे गए हैं। क्रिकेटर ईशान किशन बनेंगे महेंद्र सिंह धोनी के पड़ोसी। भारतीय क्रिकेट टीम के विकेट कीपर सह बाएं हाथ के बल्लेबाज ईशान किशन भारतीय टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के पड़ोसी बनने जा रहे हैं। Ranchi के सिमलिया स्थित रिंग रोड पर धोनी के फार्म हाउस के काफ़ी नज़दीक एक रियल एस्टेट प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहे हैं। इस प्रोजेक्ट का आज ही भूमि पूजन भी होना है। माना जा रहा है कि भूमि पूजन के दौरान खुद ईशान किशन भी मौजूद रहेंगे। इस दौरान भारतीय क्रिकेटर संजू सैमसन के भी रहने की संभावना है। भूमि पूजन के दौरान ईशान किशन के कई स्थानीय दोस्त भी मौजूद रहेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.